Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही सिंपल एंड टेस्टी Bhindi fry की रेसिपी। Bhindi fry बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत हेल्दी भी होता है, क्योंकि Bhindi fry के लिए ना हमें ज़्यादा तेल चाहिए और ना ज़्यादा मसाला, और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। वीडियो को पूरा एंड तक देखें बिना स्किप किए, और अगर आपको मेरी मेहनत और रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए बिना देर किए फटाफट शुरू करते हैं। Bhindi fry बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम भिंडी लिया है और भिंडी को मैंने पानी से अच्छे से साफ़ करके अच्छे से ड्राई कर लिया है। भिंडी को कट करने के बाद हमें पानी से साफ़ नहीं करना है। भिंडी को हमेशा कट करने से पहले ही पानी से अच्छे से साफ़ करके इसे ड्राई कर लेना है। इससे Bhindi fry करते समय चिपचिपी नहीं होती है। सबसे पहले हम भिंडी को इस तरीके से साइड से कट कर लेंगे और साइड वाले हिस्से को हटा देंगे और उसके बाद ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। मैंने सारे भिंडी को इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे और उसके बाद इसमें एक से दो चम्मच तेल डालेंगे। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी तेल ले सकते हैं जो आप हर दिन के खाने में यूज़ करते हैं। और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे और जीरा को अच्छे से तड़कने देंगे। अब इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे। कटी हुई हरी मिर्च भी ऐड करेंगे और प्याज को मीडियम फ्लेम पे हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें कटे हुए भिंडी ऐड करेंगे और इसी के साथ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से और भिंडी को बिना ढके चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे, या फिर तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि भिंडी का जो चिपचिपापन है वो ख़त्म ना हो जाए। अब आप देख सकते हैं भिंडी का जो चिपचिपापन है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है और भिंडी अच्छे से ड्राई भी हो गया है। तो अब हम कढ़ाई को कवर करके भिंडी को चार से पाँच मिनट के लिए बीच-बीच में चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। चार से पाँच मिनट बाद कढ़ाई का ढक्कन हटाएंगे और भिंडी को एक बार मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं भिंडी अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच Garam masala पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
आप यहाँ पे Garam masala के बदले किचन किंग या फिर मैगी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। इससे Bhindi fry और भी टेस्टी बनता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। अब हमारा Bhindi fry बन के तैयार है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। आप एक बार Bhindi fry इस तरीके से बना के देखिए, गारंटी है जो भिंडी खाना नहीं पसंद करते हैं उन्हें भी ये बहुत ही पसंद आएगा और बच्चे तो इसे मांग मांग कर खाएंगे। आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।